राहुल जी ने कहा कि अगर हमारे देश के नौजवान बेकार रहेंगे, आपने दो करोड़ नौजवानों को हर वर्ष नौकरी का वादा किया था, तो बेरोजगार नौजवान स्वाभाविक रूप से अगर उसको रोजगार नहीं है तो वो गलत हाथों में पड़ सकता है. ये तो हम आप हर घर घर का गार्जियन ये इस, इस बात को बोलता है. और आजकल इंटरनेट का जमाना है, आजकल मोबाइल का जमाना है. अभी जो हम फोटो ले रहे हैं ये अमेरिका चला गया होगा कि कनाडा चला गया होगा, इसका अभी जो ले रहे हैं व्हाट्सएप से, तो दुनिया से कोई बात छुपी हुई नहीं है. तो इसलिए राहुल जी ने जो स्थिति है वो बताई है, वो कोई दुनिया के लिए नई बात नहीं, वो छुपी हुई नहीं है. उन्होंने किया है कि ये खतरा है हमारे देश के लोग जो वहां रहते हैं, बुद्धिजीवी हैं, इंडियन ओरिजिन के लोग थे ज्यादा.
लेकिन वो आतंकी संगठन से तुलना करना सही है क्या?
स्वाभाविक रूप से आज भारत में क्या हो रहा है, लिंचिंग क्या है. और आप एक बात बताइए कि जो राहुल गांधी जी ने कहा कि खतरा व्यक्त किया कि अगर हमारे देश के नौजवान लिंचिंग में भी आप गौर कीजिएगा और देखिएगा, एनालाइज कीजिएगा, ज्यादा पढ़ा लिखा लोग तो अपने नौकरी कर रहे हैं, स्कूल कॉलेज में हैं, अपने कल कारखाने में अपने हैं, उनमें ज्यादातर लोगों को देखिएगा कि वो बेरोजगार हैं. इसलिए खतरा उन्होंने बयान किया. राहुल गांधी जी देशभक्त हैं और देश के लिए कुछ भी करने को तैयार हैं, मगर जो स्थिति दुनिया के सामने है, हमको दुनिया को खतरे से आगाह भी करना है. दुनिया के अलावा तो भारतीय मूल के लोग वहां थे जो जर्मनी में, उनको इच्छा रहती है कि हमारे देश में क्या हो रहा है. मानव संबंध बिजली का बटन नहीं है कि अमेरिका जाके कोई रहने लगा तो उसको भारत से कोई सरोकार नहीं रह गया.